सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। जैसे कि हम Btc/deled 3rd Sem का जो कोर्स है उसके सन 2017 द्वितीय बार का जो पेपर हुआ था उसका सॉल्यूशन करा रहे हैं। तो इससे पहले वाले फर्स्ट पार्ट में हमने साइंस के अति लघु सेक्शन और वस्तुनिष्ठ सेक्शन का सॉल्यूशन कराया था। अगर वो पिछला पार्ट आपने नहीं देखा है, साइड में आई बटन है, उस पर क्लिक करके आप वो देख सकते हैं। Complete playlist वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी। इसके अलावा सन 2016 और सन 2017 के सभी पेपर के सॉल्यूशन हम ऑलरेडी करा चुके हैं। तो चलिए आज बात करते हैं इसका सेकेंड पोर्शन यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न के सॉल्यूशन। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 से। क्वेश्चन नंबर 12 हमारा कि रॉकेट के उड़ने का सिद्धांत जो है वो संक्षेप में समझाइए। तो बात करें थोड़ा सा सबसे पहले रॉकेट के उड़ने संबंधी एक क्वेश्चन बनता है काफ़ी बार कि ये जो है न्यूटन के किस नियम पर आधारित होता है। ऑप्शन में आपका जो है न्यूटन का पहला नियम, दूसरा नियम, तीसरा नियम, इस टाइप से ऑप्शन में रहते हैं। तो ये जो है हमारा न्यूटन के तीसरे नियम जिसे हम क्रिया प्रतिक्रिया का सिद्धांत कहते हैं उस पर जो है वो बेस्ड होता है। अगर आपने भी देखा होगा तो इसमें क्या होता है, जो इसका पिछला वाला हिस्सा होता है उसे तेज गति से जो है वो गर्म वायु इसको पीछे की ओर फेंकने पर जो है रॉकेट जो है वो आगे की ओर बढ़ता है। तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे समान अनुपात का बल उसको उतना ही मिलता है जितना पीछे उसमें जो है वो जो वायु पीछे गर्म वायु निकल रही है उसके कारण। तो ये क्रिया प्रतिक्रिया पर ही वर्क करता है और इसी क्रिया प्रतिक्रिया पर रॉकेट के अलावा जेट विमान हो गया, अंतरिक्ष यान हो गया या जो प्रक्षेपास्त्र होते हैं वो सभी भी वर्क करते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके बारे में। तो रॉकेट में किसी ज्वलनशील पदार्थ को जमा कर जो है वो गैसें उत्पन्न की जाती हैं जो कि नीचे की ओर अत्यंत तीव्र वेग से एक जेट के रूप में निकलती हैं, जैसे कि हमने आपको अभी बताया। और ये गैसें जो है वो रॉकेट पर ऊपर की ओर प्रतिक्रिया बल लगाती हैं और जिससे रॉकेट जो है ऊपर उड़ जाता है। गैस के जेट का वेग जितना अधिक होता है रॉकेट भी ऊपर की ओर उतने ही अधिक वेग से उठता है। तो ये आपने देखा कि रॉकेट भी आगे की दिशा में जो है वो समान अनुपात का उसको जो है वो बल प्राप्त होता है, जो कि हमारा क्रिया प्रतिक्रिया बल के अंतर्गत ही आता है, जो कि न्यूटन का तीसरा नियम होता है। तो ये तो हो गया इसके बारे में। आप थोड़ा सा रॉकेट की रचना के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि हमारा जो है क्वेश्चन लघु में आया है और यहाँ पर जो है सिद्धांत जो है संक्षेप में समझाना है, तो थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन भी जो है वो जरूरी है। रॉकेट की रचना के बारे में बात करें तो धातु के मजबूत खोल के अंदर एक कक्षा में द्रवीभूत ऑक्सीजन तथा दूसरी कक्षा में जो है वो द्रव ईंधन रहता है। द्रव जो है ऑक्सीजन तथा ईंधन पाइप की सहायता से दहन कक्ष में जो है एक दूसरे से जो है वो मिश्रित रहते हैं। ऑक्सीजन और जो ईंधन है इसके इस मिश्रण में जब चिंगारी प्रदान या जैसे स्पार्किंग हम जानते हैं वो जो है हम कराते हैं तो उच्च ताप पर दाब पर गैस जो है वो रॉकेट के नोजल से तीव्र गति से जो है वो बाहर निकलती है और गैस के निकलने के विपरीत दिशा में जो है वो रॉकेट तेज़ी से जो है ऊपर उठता है। तो यहाँ तक जो है इसका जो स्टार्ट होने का प्रोसेस है वो होता है। आगे बात करें तो रॉकेट का वेग जो है बढ़ाने के लिए एक खंड की जगह, आगे बात करें तो रॉकेट का वेग बढ़ाने के लिए एक खंड की जगह जो है वो बहुखंडीय रॉकेट का प्रयोग करते हैं, जिससे कि रॉकेट की जो गति है उसको बढ़ाया जा सके। और आगे है कि ईंधन समाप्त होने पर रॉकेट का एक एक खंड जो है वो क्रमानुसार अलग होता जाता है तथा रॉकेट उच्च वेग से ऊपर की ओर उठता जाता है। भारत ने जो है कृत्रिम उपग्रहों को विकसित करने तथा उन्हें पृथ्वी की कक्षा में स्थापित करने की प्रौद्योगिकी में महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त की हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं बहुत सी अलग-अलग सैटेलाइट जो है वो लॉन्च किए जाते हैं और कृत्रिम उपग्रहों से जो है केवल दूर संचार व्यवस्था में अभूतपूर्व विकास संभव हो पाया है, वरन सुंदर संसूचन यानी कि रिमोट सेंसिंग में भी हम विश्व में अग्रणी हो गए हैं। इसके अलावा हमने परमाणु ऊर्जा के क्षेत्र में भी जो है वो अनेक कीर्तिमान स्थापित किए हैं। परमाणु ऊर्जा तथा उससे संबंधित शोध कार्यों के परिणाम स्वरूप अनेक परमाणु ऊर्जा जो है वो भी संयंत्र स्थापित किए गए हैं, जिनमें विद्युत उत्पादन किया जा रहा है। ये जो है इनके जो प्लेस कहाँ स्थित हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं। इसके अतिरिक्त परमाणु ऊर्जा का उपयोग चिकित्सा तथा कृषि क्षेत्र में अनेक लाभकारी कार्यों के लिए भी किया जा रहा है। तो ये तो हो गया इसके बारे में। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारा कि गोलीय दर्पण के पांच उपयोग लिखिए। सबसे पहले जानते हैं गोलीय दर्पण आखिर होता क्या है। तो गोलीय दर्पण वे दर्पण होते हैं जिनका जो परावर्तक तल होता है वो गोलीय होता है। ये जो है वो दो तरह के होते हैं, या कह सकते हैं ये दो तरह के जो है आपको देखने को मिलते हैं। एक होता है हमारा उत्तल दर्पण और दूसरा होता है हमारा अवतल दर्पण। कुछ दर्पण ऐसे भी उपयोग किए जाते हैं जिनका जो परावर्तक तल होता है वो समतल या गोलीय ना होकर किसी अन्य रूप का होता है, जैसे परवलयाकार। इसका जो उपयोग है वो परावर्तक दूरदर्शी आदि जो प्रकाशीय उपकरण होते हैं उनमें किया जाता है। क्वेश्चन हमारा कह रहा है इसके उपयोग से रिलेटेड, तो पहला हमारा उपयोग है कार, बस तथा ट्रक के जो चालक होते हैं उसके पास बाहर दाईं ओर एक उत्तल दर्पण पर लगा होता है, जैसे कि आपने गाड़ी के शीशों में देखा भी होगा। इसकी सहायता से चालक अपने पीछे आने वाले वाहनों को देखकर सतर्क हो जाता है। दूसरा उपयोग है सड़क पर प्रकाश की किरणों को अधिक से अधिक क्षेत्र में फैलाने हेतु लैंपों को परावर्तक अवतल आकार के बनाए जाते हैं, जिससे कि जो रोशनी है, जैसे कि स्ट्रीट लाइट लगी रहती है, जिससे कि उसकी जो रोशनी और अधिक जो है वो फैल सके। तीसरा है हमारा सूर्य से आने वाली प्रकाश किरणों को केंद्रित करने के लिए अवतल दर्पण का भी प्रयोग किया जाता है। मोटर वाहनों की बत्तियों में टार्च का जो बल्ब होता है उसके पास तथा परावर्तक दूरदर्शी में भी अवतल परावर्तक प्रयोग किए जाते हैं।
अगला पॉइंट है चौथा हमारा कि दाढ़ी बनाने में स्पष्ट तथा बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए भी अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में हमारा पाँच पॉइंट पूछा था और यहाँ पर हमारा चार पॉइंट जो है वो मेंशन है। तो हमारा चौथा पॉइंट जो है मोटर वाहन से स्टार्ट है और पांचवा पॉइंट जो है यहाँ से स्टार्ट है। तो टोटल जो है हमारे यहाँ पाँच पॉइंट हो जाएंगे। और एक पॉइंट अभी हम स्टार्टिंग में आपको बता चुके हैं कि इसका उपयोग जो है वो परावर्तक, दूरदर्शी आदि जो प्रकाशीय उपकरण होते हैं उनमें भी किया जाता है। तो ये तो हो गए इसके उपयोग से रिलेटेड। बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारे कि किसी खाली बड़े कमरे में आवाज़ करने पर उसकी गूंज क्यों सुनाई देती है। जैसा कि आपने भी देखा होगा, तो किसी खाली बड़े कमरे यानी कि हॉल में आवाज़ करने पर ध्वनि का जो है वो परावर्तन बार-बार होता है। इसी प्रकार ध्वनि के बार-बार परावर्तन होने से जो है हमें गूंज सुनाई देती है। तो परावर्तन जो है इसका मुख्य कारण होता है। अगला क्वेश्चन नंबर 15 है कि ध्वनि संचरण के लिए तीन सिद्धांत लिखिए। तो बात करें ध्वनि के संचरण की, तो ध्वनि का संचरण जो है वो निर्वात में नहीं होता। जहाँ पर माध्यम नहीं होता है वहाँ पर जो है ध्वनि एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं जाती है, इसीलिए निर्वात में जो है वो ध्वनि का संचरण नहीं होता है। ध्वनि जो है वो ठोस, द्रव तथा गैस तीनों माध्यमों से होकर जो है वो गति करती है, अर्थात ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। तो इसके अंतर्गत बात करें तो पहला है हमारा वायु में ध्वनि का संचरण। जब कोई वस्तु वायु में कंपन करती है तो सबसे पहले वह अपने निकट के वायु के जो कण होते हैं उनमें कंपन उत्पन्न करती है। ये कण जो है वो आगे के कणों को भी कंपित कर देते हैं। इस प्रकार आपके कान के समीप के कण भी जो है वो कंपन करने लगते हैं और आपको जो है वो ध्वनि सुनाई देती है, या कह सकते हैं आप जो है वो ध्वनि सुनते हैं। दूसरा है हमारा द्रव में ध्वनि का संचरण। इसे जो है हम निम्न प्रयोग द्वारा समझ सकते हैं। जैसे सबसे पहले हम क्या करें, दो पत्थर के टुकड़े लें, अब दोनों हाथ में जो है लेकर इनको आपस में टक्कर करें तो हमें जो है वो ध्वनि सुनाई पड़ती है। तीसरा हम क्या करें, अब हम एक बाल्टी में पानी लें, पत्थर के टुकड़ों को बाल्टी के पानी में जाकर इनमें टक्कर करें, हमें ध्वनि सुनाई पड़ती है। इससे स्पष्ट है कि ध्वनि का जो संचरण होता है वो द्रव यानी कि पानी में भी होता है। एग्जाम्पल से आपको बहुत ज़्यादा क्लियर जो है समझ में आ गया होगा कि द्रव में जो है वो ध्वनि का संचरण जो है वो किस प्रकार होता है। बात करते हैं अगले और लास्ट है हमारा ठोस में ध्वनि का संचरण। इसको भी हम एक प्रयोग द्वारा समझते हैं। पहला है कि सर्वप्रथम टीन के दो डिब्बे लें, प्रत्येक डिब्बे में लगभग 15 से 20 मीटर लंबा धागा डालें, धागे के प्रत्येक सिरों पर जो है वो पिन लगा दें। साथी की सहायता से दोनों डिब्बों को एक दूसरे से इतना दूर ले जाएं कि जो धागा है वो खींचे यानी कि तना रहे। अब साथी से बातचीत करें तो क्या होगा, हमें ध्वनि सुनाई देती है। जैसे कि आपने देखा होगा पहले ज़माने में जो है वो फ़ोन जो है वो बनाए जाते थे इसी टाइप के, कान में लगा के दूसरी सुतली जो है, दूसरा जो नारियल का आधा छिलका होता था उससे बनाए जाते थे, तो वो भी जो है हमारा ठोस में ध्वनि के संचरण का एक उदाहरण होता था। इस प्रकार मेज के एक किनारे पर ठोकने से दूसरे किनारे पर आवाज़ सुनाई देती है। इससे भी यह निष्कर्ष निकलता है कि ध्वनि का जो संचरण है वो ठोस में भी होता है।
तो ये तीनों चीज़ें हमें बताई गई कि वायु में ध्वनि का संचरण किस प्रकार होता है, द्रव में और ठोस में ध्वनि का संचरण। और हमारा क्वेश्चन जो है वो सिद्धांत से रिलेटेड था, तो सिद्धांत की बात कर लेते हैं। तो ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, सबसे पहले हमें पता चला क्योंकि निर्वात में जो है वो ध्वनि होती ही नहीं उत्पन्न, तो हमें पहला सिद्धांत हमारा यही हो जाएगा कि ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। दूसरा हमारा सिद्धांत हो जाएगा ध्वनि किसी भी माध्यम ठोस, द्रव और गैस में संचरित हो सकती है, जो कि हमने अभी ऊपर तीनों एग्जाम्पल सहित जाने। तीसरा सिद्धांत हमारा हो जाएगा कि स्रोत से ध्वनि का संचरण सभी दिशाओं में होता है। तो ये तो सारे हमारे हो गए सिद्धांत। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला क्वेश्चन नंबर 16 है हमारा कि मीथेन को मार्स गैस क्यों कहते हैं। तो थोड़ा सा बात करते हैं सबसे पहले मीथेन गैस के बारे में। तो मीथेन एक रंगहीन तथा गंधहीन गैस होती है जो कि ईंधन के रूप में उपयोग की जाती है, क्योंकि उपयोग भी काफ़ी बार पूछा जाता है। ये प्राकृतिक गैस का जो है वो मुख्य घटक होता है। इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है हमारा सी एच फोर। ये एल्केन श्रेणी का जो है वो प्रथम सदस्य होता है। हाइड्रोकार्बन वाला वीडियो जो कि हमने सेकंड सेमेस्टर में बात की थी, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, उसमें जो एल्केन श्रेणी होता है इसका ये प्रथम सदस्य होता है और सबसे साधारण जो है वो ये एक हाइड्रोकार्बन होता है। इसको अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि दलदल गैस हो गया या कह सकते हैं फायर डैम्प, तो ये सभी भी इसके नाम होते हैं। और जो हमारा क्वेश्चन में है मार्स गैस, इस नाम से भी जाना जाता है। तो बात करते हैं मीथेन को मार्स गैस क्यों कहते हैं। तो मीथेन यानी कि मीथेन प्राकृतिक गैस और तेल कूपों से निकलने वाली गैसों में उपस्थित होती है। दलदली स्थानों में जो है वो पेड़ पौधों व अन्य कार्बनिक पदार्थों के सड़ने से उत्पन्न गैसों का मुख्य घटक जो है वो मीथेन गैस होती है। मीथेन को जो है इसीलिए मार्स गैस कहते हैं, या मार्ग नहीं सा होगा। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला क्वेश्चन नंबर 17 है, जापानी मस्तिष्क ज्वर क्या है, इसका संक्रमण जो है वो किससे होता है। तो जापानी इंसेफेलाइटिस एक प्रकार का दिमागी बुखार है जो वायरल संक्रमण की वजह से होता है। ये एक खास किस्म के वायरस द्वारा होता है जो कि मच्छर जापानी इंसेफेलाइटिस वायरस से जो है वो संक्रमित हो जाते हैं और इसके काटने से होता है। तो ये हो गया हमारा जापानी मस्तिष्क ज्वर। अगला और लास्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 की मटर कुल के पौधे का जड़ का नामांकित चित्र बनाइए। तो चित्र आपके सामने बना है, ये एक मटर कुल के पौधे का चित्र है और जो चित्र में है जो वो नाइट्रोजनीकृत जीवाणु जो हैं, ये जो स्मॉल स्मॉल गोले बने हैं, इसको जो है वो अंकित किया गया है। आप चाहें तो अपने आप से जो है इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं और कुछ अन्य की भी जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं एक ना एक चित्र साइंस में बनाने को आ ही जाता है। तो इसी के साथ हमारे जो सारे क्वेश्चंस हैं पिछले फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट में मिलाकर सन 2017 द्वितीय बार के साइंस के सभी क्वेश्चन समाप्त होते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर हमारा प्रयास आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बगल में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे जरूर ऑन करें, जिससे कि आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।